दिल्ली से बड़ी कबर आपको बदा दे बिशबूशन शरन सिंग के खिलाब आज दाखिल हो सकती है चार्जशीट दिल्ली पुलिस साज दाखिल कर सकती है चार्जशीट चार्जशीट दाखिल करने के लिए तो पहर बारा बजे कोट जाएगी दिल्ली पुलिस महिला पहलवानों के योगन शोशन केस में दाखिल होगी चार्जशीट 7 जून को खेल मंत्री ने प्रदर्शन कारी पहलवानों के साथ मुलाकात की थी दिल्ली पुलिस से 15 जून तक चार्जशीट दायल करने को आपको बनादे एक अनुराग ठाकुन ने कहा था पहलवानों ने दिया था सरकार को 15 जून का अल्टीबेटर महिला पहलवान कर रही प्रिजबूशन शरण सिंग की गिरफ्तारी की लगातार मांग महिला पहलवानों ने दर्स कराए था धारा 164 के तहट बयान रिजबूशन के खिलाव पोक्सो एक्ट के तहट अफायार भी दर्स है हलाकि आपको बता दे कि जिस पहलवान ने ये केस दायर किया था उससे अब वो केस वापस ले लिया है हलाकि अब आज के देन जो चार्जशीट दाखिल की जाएगी उस दौरान चार्जशीट में क्या कुछ लिखा होता है ये देखना होगा वह भात्य कुष्टी संग के जुनावों की तिथियां गोशित होने के बाद अब राजनेतिक सरगर्मी तेश हो गई है अगावी 6 जुलाई को भारतिय कुष्टी संग के पदादिकारियों का चुनाव होना है जिसमें ब्रिजभूशन शरंग सिंग के परिवार और सहयोग्यों के चुनाव लड़ने के लिए अपमान जनक और लोकतंत्र के खिलाफ है इसके साथ ही उन्होंने पहलवानों के धरने को राजनिती से प्रेदित बताते हुए कहा कि पहलवान खेल संग पर कबदा करना चाहते है MLC देवेंदर प्रताप सिंग केल मंत्री से निस्पक्ष और पारदर्शी चुनाव के लिए आख्रे भी कर रहे हैं